तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो स्वैलोड स्टार के Next in novel के एपिसोड नंबर 486 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि लूफेंग और बाकी 10 बंदे होते हैं जो वो सभी सेकंड Tower पे आ चुके होते हैं। सबका सेकंड टेस्ट भी शुरू हो चुका होता है। वहाँ पे उन सबका टेस्ट था मिनिएचर यूनिवर्स में रहने के बाद आपको वहाँ के अटैक को सर्वाइव करना है। यहाँ पे सब लोग अपनी बॉडी को रिकवर करना शुरू कर देते हैं। वहाँ का पूरा का पूरा एरिया का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे हंड्रेड मिलियन किलोमीटर का एक अलग ही स्काई अपीयर होता है, जो कि वहाँ पर मौजूद था। दिखाया जाता है कि वहाँ पे उन सब पे अटैक पड़ने वाली थी, जो अटैक बहुत ही पावरफुल थी। वहाँ के बंदे भी बहुत ही डरे हुए थे। अब यहाँ पे बताया जाता है कि टोटल फाइव सोल्जर पाँच मिनिएचर यूनिवर्स में अलग अलग जगह थे। लूफेंग और अदर पाँच सोल्जर पहले से ही उन सबको देख रहे थे। अब पाँच जो पहले यहाँ पे पास हुए थे ना, वो पाँच थे और पांच अलग से लूफेंग का ग्रुप था और पहले वाले पांच का अभी टेस्ट हुआ जा रहा था। पांच अभी उन सबको टेस्ट देते हुए देख रहे होते हैं। अब यहाँ पे सबको लग रहा था कि ये उतना ज़्यादा डेंजरस नहीं है, लेकिन वो सब अभी इंतज़ार में कर रहे थे कि कब यहाँ पे कुछ होगा। लेकिन तभी लूफेंग को यहाँ पे एहसास हो जाता है कि कुछ ना कुछ यहाँ पे गलत है और यहाँ पे पांच सोल्जर जो कि उस स्मॉल वर्ल्ड के अंदर थे वो भी रिलैक्स थे, लेकिन तभी उन पर भी अटैक होना स्टार्ट हो जाता है और जो अटैक्स थी वो कमज़ोर बिल्कुल ही नहीं थी, वो बहुत ही पावरफुल थी और वो सब पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं क्योंकि असल में उनके मिनिएचर यूनिवर्स के अंदर पांच डार्क रेड जायंट्स आ जाते हैं जो कि सोल्जर्स के जैसे होते हैं और वही से मिलके उन बंदों पे अटैक करने लगता है। इसको देखकर वो पूरे के पूरे बंदे हैरान हो जाते हैं। लूफेंग और चार सोल्जर वो सभी हैरान हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पे देख पा रहे थे कि वो सारों पांचों सोल्जर एक कैद हो चुके हैं और उस पर अटैक किया जा रहा है। वो सब पूरी तरह से हैरान हो चुके थे क्योंकि अगली बारी तो उनकी ही हैं और वो सभी पूरी तरह से शोले में डूब चुके थे। उनके साथ सब खतरा था और सब कहते कि हम लोगों को क्या करना चाहिए और सभी यहाँ पे नर्वस होने लगते हैं। लेकिन देखा जाए तो वो सभी इन सब के बारे में क्या ही कर सकते हैं जब लूफेंग पूरी बैटल को बड़े ही ध्यान से देख रहा होता है क्योंकि इससे उसको बहुत ही अच्छे से एनालाइज किया जा सकता है। और अब फिर हमें सीन चेंज का वुकी टायर के tallest building god king valley के सीन का दिखाया जाता है, जहाँ पे कुछ बंदे पहले से ही मौजूद थे जो कि इस पूरे के पूरे सीन को इंस्पेक्शन कर रहे होते हैं। वहाँ पे एक डिस्प्ले पे हमें एक बंदे को दिखाया जाता है जो कहते हैं कि ये सभी यूजलेस हैं, ये सभी कुछ नहीं कर सकते, इनके पावर इतनी नहीं है कि गॉडली किंग के सामने ये आ सके, इनके डिजायर के ऊपर ये खड़े उतर सके। और वो कहते हैं हाँ तुमने सही कहा, ये वीक है, लगता है कि हमारा यहाँ पे बहुत ही लंबा अरसा है, हम लोग यहाँ पे कोई भी अच्छे से इंसान को नहीं ढूंढ सकते हैं। क्या ये कंपटीशन इतना इनफ नहीं है, क्या हमें और भी क्रूअल कर देना चाहिए? और लोग इन्हीं सब के बात कर रहे होते कि क्या हमें इस कंपटीशन को और भी क्रूअल कर देना चाहिए या फिर नहीं, लेकिन वो लोग इस पे नहीं करते, कहते कि छोड़ो अभी जैसा चल रहा वैसे ही चलने दो।
अब यहाँ पे वो पाँचों वॉरियर्स अंदर मिनिएचर यूनिवर्स में फाइट कर रहे होते हैं, वहीं पे लूफेंग और चारों वॉरियर्स उसको देख रहे होते हैं, सभी चिंतित होते हैं। आधे घंटा बीत जाता है और यहाँ पे वो सब अपने फाइटिंग में स्ट्रगल कर रहे होते हैं। वहीं पे वो सब की वाइब्रेशन को वो सब फील कर पा रहे थे। लूफेंग को एहसास होता है कि यहाँ पे स्पेस और टाइम में भी डिस्टॉर्शन हो रहा है। वो देख पा रहा था कि यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन को भी यूज़ नहीं किया जा सकता है। अब दिखाया जाता है कि वहाँ पे फाइट होने लगती है, लेकिन तभी लूफेंग को भी यहाँ पे कुछ एहसास होता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। अब वो दिखाया जाता है कि यहाँ पे सीक्रेट इनकार्विंग्स को भी निकाल लेता है और अब बारी थी यहाँ पे लू फेंग की भी, क्योंकि यहाँ पे उन सब पांचों का तो खेल खत्म हो चुका था और यहाँ पे लू फेंग को भी फाइट करनी होती है। लू फेंग का भी वहाँ पे बारी आ जाता है, वो भी उस मिनिएचर यूनिवर्स में आ चुका होता है। और अब फिर हमें दिखाया जाता है लूफेंग का जो कि इंतज़ार कर रहा था उसी का कि कब तुम यहाँ पे आओ और मैं तुम्हें मारूँ। और वो यहाँ पे उसी रॉक जायंट्स का इंतज़ार कर रहा होता है कि कब वो यहाँ पे रॉक जायंट्स आए और मैं अपनी गॉली पावर को यूज़ करके उन सब पे अटैक कर दूँ। अब दिखाया जाता है कि वो इंतज़ार कर रहा था। लूफेंग अपने गोल्डन क्लॉ को भी इस्तेमाल करने के लिए रेडी हो गया था। वो अपने एक्सट्रीमिशन इन सभी का यूज़ करना के लिए रेडी हो चुका था। ऐसे ही वो आगे बढ़ने लगता है और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है डार्क रेड जायंट को जो कि लूफेंग पे अटैक करने आता है। अब यहाँ पे आपको समझ नहीं आया तो मैं समझाता हूँ। समझ लो कि ये एक अरीना है जो कि सर्कल टाइप के, उसके बाहर आप नहीं जा सकते। उसी के अंदर सारे कॉन्टेस्टेंट को रखा जाता है। पांच गोलेम्स होते हैं उन पर अटैक करने के लिए और वो गोलेम्स की पावर बहुत ही ज़्यादा होती है और उन्हीं के हमें अटैक को रेसिस्ट करना होता है। नहीं हम उनको डिस्ट्रॉय कर सकते, बस हमको एक टाइम लिमिट दिया जाता है, उसके अंदर तक हमें उसके अटैक को सहना पड़ता है। अब लू फेंग भी यहाँ अपने रेडी हो चुका था, चार्ज करता उन सब की तरफ अटैक कर देता है। लू फेंग अपने गोल्डन क्लॉ को भी यूज़ करता है और वो जितने भी डार्क जायंट्स होते हैं वो सभी टू लैक्स किलोमीटर्स के बड़े होते हैं। लू फेंग उन पर अटैक करता है, लेकिन दिखाया जाता है कि वहाँ पे उन पे कुछ नहीं होता है। यहाँ पे ये सभी इस तरीके से हो रहा था और यहाँ पे वो कहता है कि ये ज़रूर वो की टावर के अंदर ही बनाया गया है। तभी ये सब हो रहा है, ये इन सब टेक्निक को यूज़ कर पा रहे होते हैं। लू फेंग उन सब पे अटैक कर रहा था, साथ में वो सभी लू फेंग पे अटैक कर रहे थे, जहाँ लू फेंग अपनी क्लोज कॉम्बैट का यूज़ करके उन सब के सारे अटैक को डॉज कर पा रहा होता है। ऐसे ही फाइट होने लगती है जहाँ पे लू फेंग अपने क्लॉ का भी यूज़ कर रहा होता है, अपने शील्ड का भी यूज़ कर रहा होता है और बड़ी आसानी से उनके अटैक से बचकर उन पर अटैक किए जा रहा होता है। लेकिन देखा जाए तो उसको तोड़ नहीं पा रहा होता है, क्योंकि यहाँ पर उसको तोड़ पाना बहुत ही मुश्किल था। लू फेंग अपने टेरिफाइंग टेक्निक को भी यूज़ करने लगता है, लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं हो पाता। वो ऐसे ही फाइट करना स्टार्ट कर देता है। अब सीन चेंज कर हमें godly king valley silver grey place के थर्ड लेवल्स को दिखाया जाता है, जहाँ पे वही सारे बंदे उन सब वॉरियर्स को देख रहे होते हैं। तभी वहाँ पे ब्लैक मिस्ट से एक वॉइस कहती है ये बॉडी टेक्निक तो, और वो सब इसे देखकर हैरान हो जाते हैं क्योंकि ये बॉडी टेक्निक बहुत ही यहाँ पे लाजवाब होती है। उन्हें विश्वास नहीं होता कि उनके अंदर एक ऐसा भी वॉरियर है जो कि इस तरह के एबिलिटी को रखता है, जिसके पास इस तरह की बॉडी टेक्निक मौजूद है। वो कहते हैं कि आखिर ऐसा वॉरियर है तो जिन्होंने हमें इसके बारे में कभी भी मेंशन क्यों नहीं किया। तो यहाँ पे उन्हीं सब के बारे में सोचने लगते हैं और फिर वो उसके इन्फॉर्मेशन को निकालते हैं, जिसमें उन्हें पता चलता है मिल्की वे वॉरियर के बारे में कि ये बहुत ही लंबा अरसा पहले नहीं ज्वाइन हुआ है, इसी कारण तो हमें इसके बारे में नहीं पता चला है। यहाँ पे वो उन सारे बंदों को जगाता है और कहता है कि तीन बंदे चलो अब तुम्हारे डीप स्लम्बर से जागने का समय आ चुका है। और वहाँ पे सिर्फ एक ही बंदा अभी देख रहा था, वो चला जाता है अपने तीन और बंदों को जगाने के लिए ताकि वो लू फेंग की पावर को उन सब के सामने शो कर सके। अभी ऐसा ही समझ लो कि आपके सामने एक इनहेरिटेंस रखा हुआ है, आज तक किसी ने भी आज तक उस इनहेरिटेंस को नहीं लिया क्योंकि कोई भी इसके काबिल नहीं था, नहीं था। और इसी कारण यहाँ पे वो सब इंतज़ार कर रहे थे कि कोई ऐसा बंदा है जो कि इस इनहेरिटेंस को ले सके। और यहाँ पे थर्ड लेवल में दिखाया जाता है जहाँ पे फोर थ्रोन्स होते हैं, सभी बंदे वहाँ पे आ चुके होते हैं। और यहाँ पे दिखाया जाता है वो बंदा जो क्या था जल्दी से यहाँ चलो उस बंदे को देखो, देखो जो गोल्डी गोल्डन गॉडली क्रो को यूज़ कर रहा है। सभी उस तरफ देखने लगते हैं, जिसको देखकर वो सभी के सभी बंदे हैरान हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो उसकी पावर को देखकर उनके टेंशन उनकी तरफ आने लगता है। टाइम पास होता है और चारों के चारों लीडर्स उन सब की तरफ देखने लगते हैं। और यहाँ पे वो देख के पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं क्योंकि मिल्की वे मतलब लू फेंग की जो टेक्निक होती है वो बहुत ही ब्रिलियंट होती है। वो देखकर हैरान हो चुके होते हैं कि इतने लॉ मास्टर में होने के बावजूद भी उनके पास जो टेक्निक है इतनी प्रोफिशिएंट है, वो इतनी अच्छे से इसको यूज़ कर पा रहा था, उसने कभी भी इसके बारे में नहीं सोचा था। और यहाँ पे वो इन सब के बारे में सोचने लगता है। अभी यहाँ पे उन सबसे पूछता है कि तुम सभी इटर्नल ट्रू गॉड हो, यहाँ तक कि तुम भी इसके मूव को देखकर हैरान हो चुके हो। यहाँ पे लू फेंग की जो पावर थी उसको देखकर तो इटर्नल ट्रू गॉड लेवल वाले बंदे भी हैरान हो चुके थे कि आखिर ये कैसा हो सकता है। वो सभी लू फेंग की तरफ ही देखने लगते हैं और वो सब लू फेंग की बॉडी टेक्निक को देखकर इमेज हो चुके होते हैं। ऐसे ही बहुत ही लंबा चौड़ा लू फेंग की तारीफ की पुल बांधी गई है, तो इसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, बस ये समझ लो कि वो सब लू फेंग की इन सारी टेक्निक्स को देख के पूरी तरह से हैरान हो चुके थे। उन्हें विश्वास नहीं हुआ था कि एक लॉ मास्टर इतने अच्छे से अपने बॉडी टेक्निक को यूज़ कर पा रहा है। और अब फिर हमें वूकी टावर के सेकंड फ्लोर को दिखाया जाता है जहाँ पे टेन मिनिएचर यूनिवर्स ग्राउंड पे होते हैं। पांच सोल्जर्स तो यहाँ पे डिस्पेयर में चले जा चुके थे, वहीं पे वो सभी पूरी तरह से हैरान थे, वो सभी उन अटैक को रोक नहीं पाए थे। वही बात करें लू फेंग की तो वो कम्प्लीटली फाइन था, उसे तो यहाँ पे अपनी बॉडी गॉडली बॉडी को तो यूज़ कर कंज्यूम करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ रही होती है क्योंकि इतना पावरफुल उसके सामने ऑप्शन नहीं था। बड़ी आसानी से उन सबसे फाइट कर रहा था, लेकिन उन सारों पांचों बंदों को, चारों बंदों को बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा होता है क्योंकि वो लोग बड़ी ही मुश्किल से उन सबको संभाल पा रहे होते हैं। वो सारे सोल्जर्स बहुत ही पावरफुल होते हैं, वो सब उन सबको रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन क्या ही करें, सब लाइफ और डेथ के सिचुएशन में थे। अगर यहाँ पे उन्होंने नहीं रोका तो वो क्रश हो जाएंगे। वो सभी दिखाया जाता है कि लू फेंग के ग्रुप के जो अदर फोर सोल्जर्स होते हैं सभी डीप ट्रबल में होते हैं, सब लोग यहाँ पे सफ़र कर रहे होते हैं। लू फेंग तो बड़ी आसानी से रोक रहा होता है लेकिन वो सब वो सब क्या ही कर सकते हैं। लू फेंग भी नर्वस था क्योंकि यहाँ पे धीरे धीरे वो सब भी पावरफुल होते जा रहे होते हैं।
और वो सोचता है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो यहाँ पे मेरे ग्रुप्स के बंदे भी यहाँ पे मारे जाएंगे। अब दिखाया जाता है कि सच में वहाँ पे होपलेस सिचुएशन बन चुकी थी, वहाँ पे वो लोग कुछ नहीं कर सकते थे और स्ट्रेंज बीस्ट उन सब पे अटैक करने लगता है, वो डार्क रेड जायंट्स उन सब पे अटैक करने लगता है और जो लोग यहाँ पे मर रहे होते हैं उनका खेल खत्म। अब दिखाया जाता है कि जितने भी चार फॉर्मर सोल्जर्स होते हैं वो यहाँ पे कहते हैं कि आखिरकार ये रुका क्यों नहीं, ये रुका क्यों नहीं, ये ख़त्म क्यों नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे जो उन्होंने टाइम को अंदाज़ा लगाया था ये फिर भी उससे ज़्यादा हो रहा था, ये टाइम रुक ही नहीं रहा था। और जबकि हमने जाना कि उन सभी बंदों ने यहाँ पे टाइम के जो लेवल थे हार्डनेस के उसको बढ़ा दिया था। अब यहाँ पे वो लोग कहते हैं कि अगर ऐसा ही चलता है हम तो हम लोग यहाँ पे हार जाएंगे। वो चार सोल्जर्स बहुत ही परेशान हो चुके थे, सब लोग पैनिक में होते हैं। लू फेंग उन सबको देख पा रहा था और यहाँ पे कहते हैं कि वो सब हम सबको अपने गॉडली पावर को सेव करना होगा। लेकिन तभी यहाँ पे वो सभी पूरी तरह से हॉरिफाइड हो चुके थे और यहाँ पे वो ख़त्म इंतज़ार कर रहे थे कि कब ये ख़त्म होगा, कब वो इस चीज़ से आज़ाद होंगे। और हमें एंशिएंट पैलेस का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे एक इटर्नल ट्रू गॉड होता है, वो सभी उन सबको देख रहे होते हैं और इन सब का नज़र अभी सिर्फ लू फेंग पे ही होता है। इसी कारण वो सब दूसरों पे ध्यान नहीं दे रहे होते, उनसे कोई मतलब नहीं था कि ये दूसरे क्या करते हैं, मरेंगे या फिर जीते, इसलिए उन्होंने अपने इस हार्डनेस लेवल को बढ़ा दिया होता है। वो सब लू फेंग के इन सारे godly power burning technique, Lu Feng attack defence सबको देखकर पूरी तरह से हैरान हो चुके होते हैं। यहाँ पे टाइम बीतने लगता है और वो सब ऐसे ही आगे कंटिन्यू करने लगते हैं। अब यहाँ पे दिखाया जाता है कि जितने भी और बंदे होते हैं वो सब अभी भी फाइट कर रहे थे, उन सबको अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिरकार टाइम ख़त्म क्यों नहीं हुआ, यहाँ पे हम लोग इतने टाइम से फाइट कर रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता, अगर इससे ज़्यादा हुआ तो हम लोग मार जाएंगे। हाफ ए मिनट और पास हो जाता है, जो तीन आर्मर का बंदा होता है वो मारे जाते हैं, तीन बंदे ही सर्वाइव कर पाते हैं। लेकिन दिखाया जाता है कि उसी वक्त वहाँ पे ये सभी ख़त्म हो जाता है। यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो बंदा कहता है कि अगर एक सेकेंड और होता तो मैं यहाँ मारा जाता, टोटल में पाँच थे, चार ही बचते हैं, एक बंदा मारा जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हो चुका होता है। लेकिन उन सबकी गॉडली बॉडी और भी वीक हो चुकी थी, लेकिन लू फेंग की तो गॉडली बॉडी यहाँ पे जरा सा भी वीक नहीं हुआ होता। और जब लू फेंग को देखते हैं तो पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये कैसे हो सकता है कि हम सबकी जो पावर से इतनी कंज्यूम हो गई, लेकिन इस बंदे की यहाँ पे कंज्यूम नहीं हुआ। लेकिन वो सब सोचते कि वो लोग बच चुके हैं। अब लू फेंग भी जू जोंग की तरफ देखता है जो कि पहले ही लू फेंग पे अटैक कर चुका था। वो कहता लगता है ये बहुत ही लकी है, लेकिन क्या किया जाए, ये मेरे यहाँ तो मरेगा। अब जू जोंग भी बहुत ज़्यादा टेरिफाइड था क्योंकि लू फेंग की पावर को देख चुका था, वो जानता था कि मिल्की वे उससे ज़रूर बदला लेने के लिए आएगा। यहाँ पे उन सबको थ्री लाइट पेयर्स आते हैं और सबको ट्रांसपोर्ट करके थर्ड फ्लोर पर ले आते हैं। फोर्थ ग्रुप भी वहाँ पे आ चुके होते हैं और थर्ड ग्रुप और फोर्थ ग्रुप में से तीन ही बचे हुए होते हैं। और सामने दिखाया जाता है ग्यारह सोल्जर्स मौजूद होते हैं, जिनमें से सिक्स थर्ड से होते हैं, फोर्थ ग्रुप से भी होते हैं।
और सभी इस पे मौजूद थे। अब यहाँ पर भी उन सब में कंपटीशन होने वाला था उन सारे बंदों में से, और लूफेंग उन सब की तरफ देखने लगता है। टाइम पास होने लगता है, छठा दिन आ चुका है आ चुका होता है और यहाँ पे दो ग्रुप्स और आ चुके होते हैं और यहाँ पे ऐसे ही करके और भी ऐड ऑन होने लगते हैं। दो महीने पास हो जाते हैं, टोटल 38 सोल्जर आ चुके थे वोकी टावर्स में। यहाँ पे और भी सोल्जर्स आने वाले थे और तभी यहाँ पे एक जायंट लाइफ प्लांट लाइफ फॉर्म्स आता है और यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे सिर्फ एक ट्राइबल वॉरियर्स का है, तुम इतने क्यों यहाँ पे डर रहे हो। और यहाँ पे वो लू फेंग की तरफ देखने लगता है। अब जो पहले और बाद में बंदे आए हुए थे उन्हें तो लू फेंग की पावर के बारे में अंदाज़ा नहीं था कि आखिर लू फेंग कितना टेरिफिक हो सकता है, लेकिन जो चार तीन बंदे उनके साथ थे वो जानते थे कि लू फेंग कितना टेरिफाइक हो सकता है। अब दिखाया जाता है टाइम पास होता है और टोटल 40 बंदे वहाँ पे हो चुके होते हैं। यहाँ पे इनके एंशिएंट वॉइस आती है जो कहती है वूकी Tower तुम्हारी लाइफ इन सारे फर्स्ट थ्री लेवल्स में खतरे में थी, लेकिन जैसे तुम थर्ड थ्री लेवल्स को सर्वाइव करते हो तुम सेफ हो और यहाँ पे फोर्थ लेवल से तुम्हें यहाँ पे इनहेरिटेंस और वैल्यूबल्स को लेने के चांस मिलेंगे। ऑफ कोर्स इसके लिए तुम्हें थर्ड लेवल को सर्वाइव करना होगा। मतलब ये हुआ कि थर्ड लेवल को अगर उन्होंने पास कर लिया तो यहाँ पर पास करने के बाद फोर्थ में उसकी जान नहीं जाएगी, बल्कि उन्हें इनहेरिटेंस और वैल्यूबल्स मिलेगी। जैसे जैसे वो लेवल्स को पास करेंगे उनके लेवल्स ऑफ इनहेरिटेंस और वैल्यूबल्स बढ़ते जाएंगे। फिर दिखाया जाता है चालीस वॉरियर्स ऊपर की तरफ देखने लगते हैं और वो एज वॉइस कैसी है कि तुम चारों वॉरियर्स तुम में से तुम सबकी पावर्स हाँ फर्स्ट और फर्स्ट फर्स्ट और सेकंड में देख ली है, लेकिन थर्ड लेवल में यहाँ पे सिर्फ चालीस में से पंद्रह ही ऐसे बंदे हैं जो कि सर्वाइव कर पाएंगे। जो पंद्रह सर्वाइव कर पाएंगे वही थर्ड लेवल से फोर्थ लेवल में जाएंगे, जिसके बाद तुम्हें यहाँ पे सब चीज़ें मिल सकती हैं। तो ये सुनकर सभी हैरान हो जाते हैं कि क्या सिर्फ पंद्रह ही सर्वाइव करेंगे। ये बहुत ही कम नंबर था क्योंकि ये तो फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा हो गया होता है। मतलब ये हुआ कि उन्हें किसी ना किसी वॉरियर्स को ही मारना होगा। यहाँ पे सिर्फ पंद्रह ही हैं और वो जानते थे कि यहाँ पे फाइट करना ही पड़ेगा। अब यहाँ पे वो उन सब के बारे में सोचने लगते हैं और यहाँ पे सब लोग अलग-अलग हो चुके होते हैं क्योंकि यहाँ पे उन समय फाइट होने वाली और कोई भी किसी पे अटैक कर सकता है। सडनली दिखाया जाता है कि उन पे अटैक होने लगता है, चालीस के चालीस वॉरियर्स यहाँ पे दिखाया जाता है और वो सभी आगे बढ़ने लगते हैं। अब जी जोंग भी लू फेंग की तरफ देखने लगता है क्योंकि उसको पता है कि यहाँ पे लू फेंग उस पर अटैक करेगा तो वो नहीं बच पाएगा। सब लोग एक दूसरे पे अटैक करने लगते हैं। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है सेकेंड लेवल के स्टार्ट होने के बाद उन सब के पास डायग्राम सीक्रेट आ चुकी थी, उन सब के पास एप्रीहेंशन आ चुकी थी। वहाँ पे दिखाया जाता है कि उन सब के ऊपर विल पावर का प्रेशर बढ़ने लगता है। यहाँ पे रूल ये था कि चालीस प्रेशर, चालीस जो बंदे हैं उन सब पे विल पावर का प्रेशर लगेगा। जैसे कि हमने लू फेंग के माइंड शॉक के पावर को जाना, वैसा ही समझ लो इन सब पे विल पावर का फोर्स लगेगा। अगर जिसकी विल पावर यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ना हुई तो एक हद तक वो इतना विल पावर को सह नहीं पाएगा और खुद से ही यहाँ पे बेहोश हो जाएगा, उसको मारना आसान हो जाएगा या फिर वो मारा जाएगा। यहाँ पे विल पावर धीरे धीरे कर, करके इंक्रीज होती जाएगी और लास्ट में जो पंद्रह बचेंगे वही सिर्फ बच पाएंगे।
अब यहाँ पे वो सब कहते हैं कि क्या ये थर्ड लेवल वुकी टावर ये विल पावर का टेस्ट है। यहाँ पे किसी को समझ नहीं आया था, लेकिन सबको पता था कि यहाँ पे पंद्रह को ही बचना है। मतलब ये हुआ कि उन सबको मार के भी यहाँ पे पंद्रह को किया जा सकता है। अब लूफेंग भी जीव जोंग जीव जोंग की तरफ जाने लगता है, क्योंकि उसे तो उसका बदला लेना था और यहाँ पे लूफेंग को तो उसको मारना ही था, क्योंकि फर्स्ट लेवल पर उसने उस पर अटैक किया था। लूफेंग किसी को भी आसानी से जाने देने वाला नहीं था। जीव जोंग भी देखकर हैरान हो जाता कि मिल्की वे उसकी तरफ आ रहा है, जिसको देखकर पूरी तरह से घबरा जाता है और कहता है कि तुम मुझे मार क्यों रहे हो, हम दोनों ईस्ट आर्मी से हैं, मुझे मुझे मत मारो। तो लूफेंग कहता है कि तुमने तो मुझे मारने की कोशिश की थी और अगर मैं तुम्हें ना मारूं तो किसको मारूं, जिसको सुनकर वो पूरी तरह से डर जाता है और वहाँ से भागने लगता है कि मुझे कैसे भी करके बचना होगा, क्योंकि लूफेंग के अगर वो हत्या चढ़ गया तो वो वहाँ पे मारा जाएगा। अब लूफेंग जू जोंग के पीछे लग जाता है और जू जोंग भी वहाँ से भागने लगता है। वो एक बिग वाइट की तरह होता है, उसका स्पीड भी बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन लूफेंग के पास सी विंग्स होते हैं, वो भी एक्सेलरेट करके उसके पीछे जाने लगता है। और जूजोंग भी कहता है कि मिल्की वे आखिरकार तुम मुझसे क्या लोगे कि यहाँ पे तुम मुझे जाने दोगे। तो यहाँ पे वो कहता है कि तुम मारे जाओ तो ही अच्छा होगा, नहीं तो मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा हूँ। और यहाँ पे लूफेंग उसका अटैक उस पर पीछे जाता है, इस पर अटैक भी कर रहा होता है, लेकिन उसकी स्पीड भी फास्ट होती है, जिसके कारण वो उससे भागने लगता है। अब दिखाया जाता है वहाँ पे डिवाइन आई जो कि सब पे विल पावर बढ़ा रहा होता है और यहाँ पे सबके ऊपर विल पावर बढ़ रहा होता है। अब दिखाया जाता है कि जो विल पावर होता है वो अल्टीमेट लेवल लाव मास्टर के लिमिट पे आ चुकी थी, मतलब यूनिवर्स मास्टर के विल पावर के लिमिट पे आ चुकी होती है। कुछ ही देर यहाँ पर वो ट्रू गॉड मतलब supreme level supreme universe master के लेवल पे आ जाएगी और जिसकी यहाँ पे विल पावर सुप्रीम लेवल की नहीं होगी वो यहाँ पे मारे जाएंगे या फिर वो अनकॉन्शियस हो जाएंगे। अब वो सभी यहाँ पे इम्पैक्ट को भी झेल रहे थे, वहीं पे दूसरों से फाइट भी कर रहे होते हैं, जिसके कारण उन्हें और भी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था। ये तभी खत्म होगी जब यहाँ पे पंद्रह ही बचे रहेंगे और सोलह भी हुआ तो विल पावर बढ़ता रहेगा, तब तक बढ़ता रहेगा जब तक पंद्रह ना हो जाए। और अगर विल पावर ज़्यादा बढ़ गया तो यहाँ पे ज़्यादा लोग मारे भी जा सकते हैं। अब दिखाया जाता है कि वो लोग आपस में फाइट करने लगते हैं और यहाँ पे कुछ के तो विल पावर ज़्यादा हो चुकी थी, जिनकी विल पावर सिर्फ लॉ मास्टर की ही थी, लेकिन क्या ही किया जा सकता है, वो सब फाइट कर रहे होते हैं। लू फेंग भी जीव जोंग के पीछे हो रहा था, उसकी स्पीड भी फास्ट है, उसको मारने पे लगा हुआ था। और यहाँ पे दिखाया जाता है जीव जोंग को जो कि कहता है मुझे भागना होगा, मुझे भागना, मैं मर नहीं सकता हूँ। लेकिन ये ये क्या विल पावर की ये जो इम्पैक्ट है वो स्ट्रांग हो रही है और वो बंदा भी यहाँ पे वो उस विल पावर की इम्पैक्ट को नहीं सह पा रहा होता, क्योंकि विल पावर धीरे धीरे करके यहाँ पे सिर्फ आगे बढ़ती जा रही होती है। और वो पूरी तरह से कहता है कि नहीं, मुझे कॉन्शियस रहना होगा, मुझे गॉड के लव के लिए कॉन्शियस रहना पड़ेगा। वैसे कि आपको पता है विल पावर ज़्यादा हो गया है, आपके दिमाग पर प्रेशर ज़्यादा पड़ेगी तो आप अनकॉन्शियस हो सकते हो, अनकॉन्शियस हो गए तो यहाँ पे सामने वाले को मार पाना बहुत ही आसान हो जाता है आपको, इसके कारण वो वहाँ से भागने लगता है और कॉन्शियस होने लगता है। जहाँ पे वो मिल्की वे से कहते हैं मिल्की वे मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मेरी ज़िंदगी को बख्श दो। लेकिन लू फेंग तो यहाँ पे उसे छोड़ने ही नहीं वाला था, उस पर तो वो मारने ही वाला था, उसको कैसे भी करके वो मारना ही चाहता था, जिसके पीछे वो लगा हुआ था।
अब नंबर ऑफ सोल्जर खरीदने लगते हैं, अट्ठाईस, छब्बीस, तेईस हो चुके होते हैं, लेकिन अभी भी पंद्रह करना होता है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है गोल्डन क्लॉ से लू फेंग उन सब पे अटैक कर देता है ताकि वो उसको मार सके। अब यहाँ पे जितने भी होते हैं वो सभी लू फेंग की भी देखकर हैरान हो जाते हैं कि इसकी पावर तो बहुत ज़्यादा होती है। अब यहाँ पे दिखाया जाता है कि लू फेंग ने उसको मार दिया होता है क्योंकि उसने अपने अनकॉन्शियस को खो चुका, कॉन्शियसनेस खो चुका होता है। बताया जाता है कि इस जगह पे सिर्फ दो सोल्जर्स होते हैं जिनके पास ज़्यादा वैल्यूबल्स होते हैं, पहले लू फेंग और दूसरा एक प्लांट लाइफ फॉर्म, जिसके बारे में मैंने आपको शुरुआत में समझाया कि वही सबसे बोला था कि आखिर तुम इससे डर क्यों रहे हो। लेकिन बात करें तो प्लांट लाइफ फॉर्म्स के पास लू फेंग से ज़्यादा वैल्यूबल्स मौजूद थे। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है प्लांट लाइफ फॉर्म जो कि सबको मार रहा होता है, सबको मार के उसके सारे चीज़ों को लूट रहा होता है। वो यहाँ पे एक एक करके वो सबको मारने लगता है और ये उन सबको लूटने लगता है। अब दिखाया जाता है कि उनमें से कई सारे बंदे होते हैं जो कि मारने के बाद उन सबको लूटने लगते हैं, लेकिन इसी के साथ एक बंदे को मारता है जिसके ऊपर से उसके साइड वाइज गिर जाते हैं, जिसको देख कर वो सभी उसको लूटने के लिए जाते हैं। लू फेंग भी उसके पीछे पड़ता है, जिसके पीछे एक स्ट्रेंज बेस्ट भी होता है, कहता है सोल्जर मिल्की वे, मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हारे जितना पावरफुल नहीं हूँ, लेकिन मैं तुमसे ज़्यादा फास्टर फ्लाई कर सकता हूँ। जिसको सुनकर लू फेंग कहता है सच में, और वो भी अपने गोल्डन क्लॉ को डिसअपियर करके अपने सिल्वर विंग्स को निकालता है और साथ में वो बीप बर्ड जो कि बीप बर्ड जो कि मैंने आपको पता है छः लाख कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स से आपको मिल सकते हैं, वो लू फेंग के गोल्डन क्रॉस से भी ज़्यादा महंगा होता है। लू फेंग उसको यूज़ करके उसके तरफ जाने लगता है, जिसको देखकर वो पूरी तरह से हैरान हो जाता है कि आखिर कैसे हो सकता है। यहाँ पे फ्लाइंग बीस्ट भी कहता है कि सब कहते हैं कि तुम पावरफुल हो, मुझे विश्वास नहीं होता कि तुम मेरे से जितना पावरफुल हो, जिसको सुनकर वो उस पर अटैक कर देता है। लेकिन लू फेंग भी पीछे कहाँ हटने वाला था, वो भी उसको अटैक करता है, लेकिन उस अटैक को देखकर वो पूरी तरह से हैरान हो जाता है कि ये लू फेंग तो ये तो सच में बहुत ही पावरफुल है। लू फेंग को दिखाया जाता है जो कि तीस सेकंड में ही फ्लाइंग बीस्ट को मार देता है। लू फेंग उन सारे वैल्यूबल्स को अपने पास रख देता है। यहाँ पे टाइम बढ़ने लगता है और विल पावर का भी प्रेशर बढ़ने लगता है। यहाँ पे सिर्फ पंद्रह सर्वाइव कर सकते हैं, घटने लगता है बीस, अठारह, सोलह और फाइनली पंद्रह। यहाँ पे पंद्रह सोल्जर्स फाइनली यहाँ पे बच चुके होते हैं। उन सब की जो मेंटल स्टॉक की पावर होती है वो already top tier true gods के लेवल्स तक आ चुकी होती है और ट्रू गॉड्स के लिमिट्स तक आ चुकी होती है। लू फेंग तो इन सबको आसानी से सह रहा होता है, लेकिन बाकी सब उन सब के लिए मुश्किल था। यहाँ पे लू फेंग ने एट मिलियन ईयर्स तक अपने मेंटल्स को यहाँ पे इतनी पावरफुल बनाई हुई होती है। अगर इस तरह से उसकी विल पावर इतनी ज़्यादा तो नहीं आई होती तो लू फेंग इस विल पावर को नहीं कर पाता। बताया जाता है कि लू फेंग ने एट मिलियन ईयर्स को अपने विल पावर को ट्रू गॉड लेवल से एक अलग ही लेवल तक ले जाने में लगा दिया था। उसकी विल पावर अभी true god of world space की जितनी आ चुकी होती है।
जो कि बहुत ही पावरफुल होती है। नॉर्मल देखा जाए तो नॉर्मली ट्रू गॉड्स की will power true god of void space की होती है और यहाँ पे कुछ ही ऐसे होते हैं ट्रू गॉड्स यूनिवर्स ओशन की जो कि इसको अचीव कर सकते हैं, लेकिन लू फेंग ने सिर्फ यूनिवर्स मास्टर के लेवल से ही यहाँ पे अचीव कर लिया होता है true god of void space, जो कि लू फेंग के दो लेवल अप होता है। ये सब डुआंगडोंग इनहेरिटेंस की होती है। अब दिखाया जाता है पंद्रह लाइट पिलर्स फिर से अपीयर होते हैं जो कि उन्हीं पंद्रह के लिए होता है। इसके बाद वो लोग यहाँ पे फोर्थ लेवल में जाने वाले। तो गाइस इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि आखिरकार आगे का लेवल क्या से होने वाला है, क्योंकि अब तो सिर्फ फोर्थ लेवल ही होंगे और यहाँ पे फोर्थ लेवल के बाद यहाँ पे सबको इनहेरिटेंस मिलना शुरू हो जाएगा। तो क्या लू फेंग यहाँ पे फोर्थ लेवल से fifth six seven eight nine level तक को पास करके अपने आप पे सील का अटैचमेंट चढ़ा सकता है या फिर नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।